हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे QBASIC का फोर्थ नंबर वीडियो है। थर्ड नंबर वीडियो में आपको दो क्वेश्चन हम दिए थे सॉल्व करने के लिए, ये दो क्वेश्चन है। हमने सोचा था कि इसका फ़ोटो आंसर इसका बना के सोल्यूशन और आपको फ़ोटो मतलब हम प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन सोचे कि फिर हर बच्चा जो लाइन से मेरा सीरीज देख रहा है अगर इसका आंसर खोजने की कोशिश करेगा तो उसको प्रॉब्लम हो सकता है, तो इसलिए हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। जो इसको सॉल्व किए होंगे थोड़ा सा फास्ट अपना वीडियो को करके और मिला लीजिएगा। और बहुत बच्चे comment कर रहे थे तो मैं सोचा कि इसका सीरीज पूरा कंप्लीट कर देता हूँ QBASIC, क्योंकि देखो लगभग डेढ़ साल से मैं यूट्यूब पे काम कर रहा हूँ, अभी तक मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ। तो सोच सकते हो कि मेरे पे क्या भी मतलब क्या मतलब है, एक होता है ना कितना दिन तक ले कोई ये करेगा, इसीलिए थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था वीडियो बनाने में, एक मोटिवेशन हमको नहीं मिल पा रहा था। आप लोग जो भी लोग देख रहे हैं प्लीज़ अगर आप लोगों को समझ में आता होगा मेरा वीडियो तो अपने छोटे भाई सब में शेयर करना, जो भी मतलब आगे आपका BCA कोई कर रहा होगा आपके जो भी कॉलेज में होंगे, और आप लोग को भी जो भी प्रॉफिट हो रहा है ज़रूर हमको comment करके बताइएगा। छोड़ो वह सब, हम लोग क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करते हैं। और इस वीडियो हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, ये दो क्वेश्चन तो सॉल्व करने ही वाले हैं, बाकी जो आपको पढ़ाए थे हम क्या पढ़ाए थे आपको, आपको Decision Control जो हम पढ़ाए थे, Decision Control, उस पर आज हम लोग दो तीन क्वेश्चन और देखें। दो क्वेश्चन इसको सॉल्व करेंगे और दो क्वेश्चन पहले वीडियो में आपको सॉल्व कराए थे जब Decision Control पढ़ा रहे थे, और इस पे लगभग दो तीन टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, तो उस सभी टॉपिक को हम लोग क्लियर करने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। चलो देखते हैं ये कैसे हम लोग सॉल्व करते हैं। आपको कुछ याद होगा अगर वीडियो देखे होगे तो। सबसे पहले पहला वाला क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो हम लोग क्या बनाएंगे सबसे पहले, फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट चलो बनाते हैं फ्लो चार्ट। सबसे पहले फ्लो चार्ट बनाने के लिए आपको क्या बताते हैं, सबसे पहले स्टार्ट करेंगे। तो स्टार्ट ऐसे करते थे, स्टार्ट शुरू से वीडियो देखे हुए तो आपको समझ में आता है, इतना तो फ्लो चार्ट आप जरूर बना लिए होगे। इसके बाद इनपुट लेंगे, तो इनपुट के लिए कैसा बॉक्स बनाना है, थोड़ा सा ऐसे कर देना है, फिर इसमें इनपुट लेंगे, इनपुट ए। उसके बाद हम लोग डिसीजन के लिए क्या करेंगे, डिसीजन डायमंड साइज का बॉक्स बनाते थे, ऐसे बॉक्स बना दिए। अब इसमें हमको क्वेश्चन पहले पढ़ो क्या करना है, हमने ए क्यों लिया, बोल रहा है कि एक्सेप्ट, यहाँ से पढ़ो, except one number then display the given number is negative number और नॉट ए निगेटिव नंबर। मतलब एक नंबर हमें सिलेक्ट करना, हम कोई नंबर सिलेक्ट कर लिए, जैसे फाइव हमने सिलेक्ट किया, ठीक है। ये नंबर हमारा निगेटिव नंबर है कि नहीं है ये दिखाना है, निगेटिव नंबर और नॉट निगेटिव नंबर यही दिखाना है। जैसे ये जैसे फाइव लिखे ना तो ये क्या है, निगेटिव नंबर है कि नहीं, नहीं है, तो यहाँ पे लिख देना चाहिए क्या, नॉट ए निगेटिव नंबर।
जैसे ही हम लोग इनपुट जैसे हम लोग डालेंगे, जैसे हम डाल दिए माइनस सिक्स, तो ये क्या है कि निगेटिव नंबर है, तो हमें क्या दे देगा आउटपुट, लिख देगा क्या, निगेटिव नंबर। ठीक है, तो इसी को हम लोग को कोड भी करना है, फ्लो चार्ट इसका बनाना है। क्वेश्चन समझ में आ गया? देखो जो हम लोग इनपुट ए लिए हैं, तो अगर ये ए क्या होगा, जीरो से अगर छोटा होगा, जीरो से छोटा होगा तो तभी ना वो निगेटिव नंबर होगा, जीरो से बड़ा होगा तो पॉजिटिव नंबर होगा, जीरो से छोटा होगा तो निगेटिव नंबर होगा। तो अगर जीरो से ए छोटा होगा तो ये तो ट्रू हो जाएगा, क्योंकि हमें ट्रू केस में क्या दिखाना है, निगेटिव नंबर। तो जब ये ट्रू हो जाएगा केस, इनपुट और आउटपुट के लिए हमें कुछ इस प्रकार का बॉक्स बनाना है, ऐसे तो ऐसे ही बॉक्स बनाएंगे। और इसमें क्या लिखेंगे अब हम लोग, प्रिंट, क्या प्रिंट करके दे देगा, प्रिंट निगेटिव नंबर। क्लियर। और अगर ये फॉल्स हो गया, गलत होगा, तो क्या प्रिंट करके दे देगा, ऐसे कर्व शेप का बॉक्स बनाइएगा, इसको नीचे लिख देते हैं, इसमें इसमें क्या लिख देगा, प्रिंट नॉट निगेटिव नंबर, इस बॉक्स के अंदर ये लिखा रहेगा। उसके बाद क्या होगा, स्टॉप हो जाएगा, इधर से भी आएगा इधर से भी आएगा और एक बॉक्स स्टॉप। ये तो आपको समझ में आया था कैसे बना फ्लो चार्ट, क्लियर हुआ। अब देखो इसका हम लोग करते हैं एल्गोरिथम। एल्गोरिथम देखो कैसे करते हैं। एल्गोरिथम आपको क्या बताते थे कि जो हम लोग फ्लो चार्ट करते हैं बस उसी का स्टेप बाय स्टेप हम लोग लिख देते हैं। तो फ्लो चार्ट में सबसे पहले स्टार्ट किए तो लिखेंगे क्या, स्टेप फर्स्ट स्टार्ट, इसके बाद स्टेप सेकंड क्या किए हैं, नंबर एक लिए, इनपुट लिए ना कोई यूजर से, कि जैसे एक हमको यूजर से बोले सबसे पहले कि एक नंबर ले लिए यूजर से, इनपुट लिए, उसके बाद हमने कंडीशन डाला, ये कंडीशन ही ना इसके अंदर डालते हैं, अगर वो कंडीशन ट्रू हो गया तो ये दिखाएगा, अगर फॉल्स होगा तो ये दिखाएगा, उसके बाद अगर फॉल्स हुआ तो ये दिखा के स्टॉप हो जाएगा, रुक जाएगा वहीं पे, अगर ट्रू होगा तो ये दिखा के रुक जाएगा। क्लियर। तो यही चीज़ हमको लिखना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, accept one number in a variable, in a variable, a variable नाम का हम लोग एक क्या लिए, इनपुट लिए। उसके बाद स्टेप थ्री में हम लोग क्या किए हैं, कंडीशन लिखे हैं, ये कंडीशन है। तो if a is less than zero then go to step ऐसे लिख के छोड़ देना। अभी क्या किया तुमने कि एक कंडीशन यहाँ पे लिए हैं, इफ यदि ए, ए जो है हमारा छोटा होगा किससे, जीरो से, तो देन गो टू स्टेप लिख के छोड़ दो, क्योंकि इसके आगे हम लोग करेंगे अभी, क्या कि ये दो कंडीशन एक साथ हमें लेना है। अगर ट्रू होगा तो क्या करेंगे, स्टेप फोर में देखो क्या करेंगे। यहाँ से कुछ समझ में किस बच्चे को नहीं आएगा, यहाँ पे समझ में अभी आ जाएगा। प्रिंट नॉट निगेटिव नंबर। अच्छा एक चीज़ देखना, जब भी हम लोग इस प्रकार के कंडीशन जब भी हम लोग फ्लो एल्गोरिथम में लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं, सबसे पहले ऐसे चलते हैं, स्टार्ट किए तो स्टार्ट लिख दिया एल्गोरिथम में, स्टेप बाय स्टेप, उसके इनपुट लिखे तो इनपुट कर दिए, उसके बाद ये कंडीशन लिखे तो कंडीशन तीसरा स्टेप में ले लिए। अब चौथा स्टेप इधर जाए कि इधर जाए, यही ना करना है। यहाँ पे चौथा स्टेप में क्या करें, इधर वाला लिखे कि इधर वाला लिखे, तो सबसे पहले हम लोग फॉल्स पाथ की ओर चलते हैं, उसके बाद हम लोग ट्रू की तरफ आते हैं। तो चौथा में हम क्या लिखें, फॉल्स की तरफ, print not negative number, not negative number false है ना, फॉल्स जब होगा तभी ना लिखें नॉट निगेटिव नंबर, तो प्रिंट नॉट निगेटिव नंबर, उसके बाद देन गो टू स्टेप लिख के हम लोग छोड़ देंगे यहाँ पे भी। फिर step six, step sorry five में फिर लिखेंगे हम लोग प्रिंट निगेटिव नंबर और फिर स्टेप सिक्स स्टॉप। अब देखो समझ में आएगा, ये लिख दिए हम कंडीशन, एल्गोरिथम लिख दिया। अब देखो बताते हैं आपको। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट किए, क्लियर हुआ। उसके बाद हमने इनपुट लिया, ए वेरिएबल नाम का ले लिए, कंडीशन डाल दिए कि ए अगर छोटा होगा जीरो से, ठीक है, तो कहाँ जाएगा, अगर ए जीरो से छोटा हुआ, ए अगर जीरो से अगर छोटा हो गया, ये अगर सही हो गया तो सही हो जाएगा तो कहाँ चल जाएगा, निगेटिव नंबर शो कर जाएगा, मतलब स्टेप फाइव। देखो अगर ये जीरो से छोटा होगा तो then go to step five, तो स्टेप फाइव में चल जाएगा, स्टेप फाइव यहाँ पे आ गया तो स्टेप फाइव में निगेटिव नंबर शो कर देगा और उसके बाद स्टॉप हो जाएगा स्टेप सिक्स में, खत्म। अब देखो अगर ये कंडीशन फॉल्स हो गया तो क्या ये आ जाएगा, print not negative number, negative number print कर देगा, then go to step six. Clear हुआ कि नहीं क्लियर? ये चीज़ आपको पहले हम बता चुके हैं, सेम वही चीज़ किए हैं, सिर्फ वहाँ पे इसके जो पहले हम क्वेश्चन बताए थे उसमें पॉजिटिव नंबर थे, यहाँ पे निगेटिव नंबर है। हो गया। एल्गोरिथम देख लें, इसका हम लोग प्रोग्रामिंग देख लेते हैं। देखो QBASIC प्रोग्रामिंग देख लेते हैं। प्रोग्रामिंग देखो, प्रोग्रामिंग क्या होगा, सबसे पहले क्लियर, उसके बाद प्रिंट इंटर वन नंबर, एक नंबर हम लोग ले लिए। इसके बाद इनपुट ए, उसके बाद if A is greater less than zero then print negative number, else print not negative number, यहाँ पे ये सब मत छोड़ना। इसके बाद एंड इफ, ख़त्म प्रोग्रामिंग, ज़्यादा कुछ है देखो फिर से बताते हैं एक बार। सबसे पहले क्लियर करेंगे, ठीक है, उसका प्रिंट हम लोग एक इनपुट लेंगे ना, तो इसमें प्रोग्रामिंग भी लेंगे, यूजर को क्या दिखाएगा जो ये प्रिंट, जैसे इसका अगर हम लोग कोडिंग में अगर आपको क्या दिखाएगा, जैसे आप लोग इसको अगर QBASIC प्रोग्रामिंग पर रन कराइएगा तो कुछ इस प्रकार से आपको इनपुट आएगा। सबसे पहले ऊपर लिखा हुआ आएगा कि इंटर वन नंबर, मतलब आपसे बोलेगा कि एक नंबर हमको इंटर करिए, यूजर से बोलेगा, तो आप यहाँ पे जैसे फाइव डालिएगा तो नीचे तुरंत लिख के दे देगा फाइव क्या है, एक फाइव क्या है, नॉट निगेटिव नंबर है, तो तुरंत यहाँ पे नीचे लिख देगा नॉट ए निगेटिव नंबर। इसका कोडिंग जब करिएगा तो, तो देखो ये कैसे वर्क कर रहा है। ये प्रिंट जब भी हम लोग करते हैं, पहले भी आपको बताएंगे, तो प्रिंट का यूज किस लिए करते हैं हम लोग, प्रिंट कराने के लिए यूजर के पास कि हाँ प्रिंट इंटर वन नंबर, मतलब वो चीज़ क्या होगा कि शो करेगा। जैसे ही हम लोग इनपुट डालने जाएंगे तो ये चीज़ पहले शो करता है जिसमें हम लोग प्रिंट के अंदर लिखते हैं। उसके बाद इनपुट ए, तो एक हम लोग ए इन नाम का एक इनपुट लेंगे यूजर से, तो ए के जगह तुम कुछ भी ले सकते हो। इफ ए लेस देन अगर छोटा होगा जीरो से तो देन प्रिंट हो जाएगा निगेटिव। अगर नहीं छोटा होगा, इल्स के अंदर क्या लिखते हैं, सबसे पहले ट्रू पाथ लिखते हैं इफ के बाद, उसके बाद अगर नहीं हुआ फॉल्स पाथ कहाँ लिखते हैं उसके इल्स के बाद, तो प्रिंट नॉट निगेटिव नंबर, उसका एंड इफ, एंड इफ मतलब ये अगर हम लोग इफ खोले हैं तो इसको एंड मतलब ख़त्म भी कर देंगे। आपको सबसे पहले ये पढ़ा चुके थे, तो लगता है क्लियर हो चुका होगा, सिर्फ आपको मिलाना था तो एक बार मिला लीजिए। अब हम लोग सेकेंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये हमारा है सेकेंड क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन क्या है हमारा, accept two number then display smallest number. दो नंबर को हमको लेना है और उसमें से बताना है कि स्मॉलेस्ट नंबर कौन है। ये भी सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले देखो इसका फ्लो चार्ट, देखो इसका फ्लो चार्ट स्टार्ट। ये सब आप फास्ट करते हैं, ये सब आपको समझ में आ चुका अगर लाइन से मेरा वीडियो देखते होगे तो। इनपुट लेंगे ए और बी, इसके बाद डिसीजन बॉक्स बनाएंगे, इसमें ए बी हम लोग दो वेरिएबल लिए, ठीक है, एक्सेप्ट टू नंबर, दो नंबर हम लोग एक्सेप्ट मतलब यूजर से दो नंबर लेंगे कि हमें दो नंबर कोई दो, ठीक है। उसको उसमें कंडीशन लगाएंगे कि हमको बताने कि स्मॉलेस्ट नंबर, जैसे हम लोग दो नंबर ले लिए फाइव और सेवन, इन दोनों में से स्मॉलेस्ट नंबर कौन है, तो हमें आउटपुट तुरंत दे देगा क्या, कंप्यूटर क्या देगा, five is a smallest number लिख देगा, फाइव स्मॉलेस्ट नंबर है।
तो इसको हम लोग क्या कंडीशन लगाए कि ऐसा देगा। देखो हमें स्मॉलेस्ट नंबर करना है तो स्मॉलेस्ट नंबर के हम लोग क्या कंडीशन लगाएंगे, जो ए होगा हमारा ये छोटा होगा किससे, बी से छोटा होगा। जब बी से हमारा ए छोटा होगा तो ये क्या हो जाएगा, स्मॉलेस्ट नंबर हो जाएगा। तो अगर बी से ए छोटा होगा तो ए हमारे स्मॉलेस्ट हो जाएगा। तो ट्रू पाथ में क्या हो जाएगा, इधर तिरछा थोड़ा रखेंगे, इसमें क्या हो जाएगा, प्रिंट ए, ए हो जाएगा प्रिंट। अगर ये फॉल्स हो गया, अगर नहीं हुआ, माना चलो कि ए छोटा नहीं है तो ए छोटा नहीं है तो बी बड़ा हो, तो बी, बी छोटा होगा, ये छोटा नहीं होगा। तो अगर फॉल्स होगा तो बी छोटा हो जाएगा ना, समझ में आ रहा है ना आपको। तो क्या हो जाएगा, इधर बी प्रिंट हो जाएगा, इसमें लिख देंगे हम लोग प्रिंट बी, क्लियर। और उसके बाद इधर से भी आके और इधर से भी आके स्टॉप हो जाएगा। ये समझ में आया कि नहीं बताओ। ये कंडीशन लगाएं, अगर ये कंडीशन ट्रू होगा तो, अगर सही होगा तो क्या कौन सा नंबर छोटा होगा, ए। अगर ये गलत हो गया तो अगर ए छोटा नहीं है तो कौन छोटा रहेगा, बी। तो इधर बी प्रिंट हो जाएगा फॉल्स पाथ में। तो अगर मान चलो कि ये दो इनपुट डाला, अगर ये कंडीशन सही हुआ तो ए प्रिंट होकर स्टॉप हो जाएगा, अगर गलत हुआ तो बी प्रिंट होकर स्टॉप हो जाएगा, हमें मिल जाएगा छोटा नंबर। अब देखो, अब इसका एल्गोरिथम लिखते हैं। एल्गोरिथम स्टेप फर्स्ट स्टार्ट, सबसे पहले स्टार्ट किए, उसके बाद step second accept two number in A B variables, A B variables है, दो नंबर लिए उसको ए बी वेरिएबल में लिए। उसके बाद स्टेप थ्री इफ कंडीशन लगाए, if A less than B then go to step लिख के छोड़ देंगे। फिर step four print B then go to step लिख के छोड़ देंगे। फिर स्टेप फाइव प्रिंट ए और स्टेप सिक्स स्टॉप। अब देखो समझाते हैं एल्गोरिथम। सबसे पहले स्टार्ट किए तो ये समझ में आ गया स्टार्ट स्टेप फर्स्ट में। स्टेप सेकंड में हम लोग कंडीशन डाले थे, एक्सेप्ट सॉरी इनपुट लिए तो accept two number in A B variable, clear हुआ। तो स्टेप थ्री में, स्टेप थ्री में क्या है, if A less than B, मतलब बी से ए छोटा है, देन गो टू स्टेप, ठीक है। तो अगर ये कंडीशन हमारा अगर सही होता है तो सबसे पहले कहाँ जाएगा, ट्रू पाथ, ठीक है।
एक चीज़ आपको बताते हैं, जब इसको आप लिखिएगा एल्गोरिथम तो कैसे लिखिएगा, आपको पहले पीछे पहला वाला क्वेश्चन में बताएं कैसे लिखिएगा। सबसे पहले लिखते समय आपको ये ध्यान में रखना है कि स्टेप यहाँ ये लिखिए, ये स्टेप लिखिए, इसके बाद ये लिख दिए कंडीशन, तो उसके बाद इधर आपको आना है कि इधर आना है, तो हमें फॉल्स पाथ की ओर आना है। देखो स्टेप फोर में हम क्या किए हैं, प्रिंट बी मतलब फॉल्स की तरफ जो है पहले उसको लिखें, तब देन गो टू स्टेप। उसके बाद स्टेप फाइव में आए हैं हम लोग ट्रू पाथ के लिए, उसके बाद स्टॉप हुए हैं, ठीक है। जब इतना लिख दीजिएगा तब हम लोग ये स्टेप वाला चीज़ को सजाते हैं। आप लोग पहले से मेरा आप लोग वीडियो देखते आए होगे तो ये कर लोगे। तो अब कैसे सजाएंगे, जब ये कंडीशन सही होगा तो डायरेक्ट ये कहाँ चल जाएगा, स्टेप फाइव में, और उसके बाद स्टॉप हो जाएगा। अगर सही होगा तो ये लिख देगा, उसके बाद स्टॉप हो जाएगा। अगर गलत होगा तो गलत होगा तो बी प्रिंट होगा, और बी प्रिंट होगा तो कहाँ चल जाएगा, स्टॉप में, सिक्स में, खत्म, एल्गोरिथम खत्म। अब इसका प्रोग्रामिंग देखते हैं, मिटा देना, चलो बताइएगा कि समझ में आया कि नहीं। अगर नहीं आएगा तो फिर से मैं इस चीज़ को बना सकता हूँ वीडियो आपके लिए। अगर लाइन से वीडियो देखते होंगे तो जस्ट ये सिर्फ हम आपको बताए थे कि आपको इमेज वगैरह दे देंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो प्रोग्रामिंग प्रोग्रामिंग में सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, क्लियर, इसके बाद प्रिंट इंटर टू, और इस वीडियो के लास्ट में आपको एक हम सरप्राइज भी देने वाले हैं, तो ज़रूर उसको सुन के जाइएगा। इंटर टू नंबर QBASIC से रिलेटेड है, clear enter print enter two number. जैसे हम लोग ये प्रिंट होगा, जैसे यहाँ पर आपको बताते हैं सबसे पहले हमेशा, जैसे इसका प्रोग्रामिंग बनाइएगा तो ये स्क्रीन पे ऐसे लिखा हुआ आएगा। जब इसको इंटर मारिएगा प्रोग्राम लिखने के बाद तो स्क्रीन पे लिखा रहेगा इंटर टू नंबर, मतलब आपसे बोलेगा यहाँ पे आपको शो करेगा कि दो नंबर आपको इनपुट लेना है। तो आप दो नंबर जैसे लीजिएगा, एक ए के जगह पे, जैसे ए के जगह पे इनपुट आप ले लिए, ये ए आपको नहीं दिखेगा, लेकिन बोलेगा कि दो नंबर आप यहाँ पर लिख दिया है कि इंटर टू नंबर, दो नंबर आपको लेना है। तो सबसे पहले आप फाइव लिए और इंटर मारिएगा तो उसके बाद फिर बोलेगा दूसरा नंबर लीजिए, तो सेवन मारिए, फिर इंटर मारिएगा तो आपको तुरंत रिजल्ट लिख के दे देगा कि स्मॉलेस्ट नंबर क्या है हमारा, फाइव है, डायरेक्ट फाइव लिख देगा, फाइव इज स्मॉलेस्ट, सिर्फ फाइव लिख के आएगा। क्लियर। अब देखो यहाँ पे थे हम लोग प्रिंट इंटर टू नंबर, इसके बाद इनपुट लेंगे, इनपुट ए, उसके बाद इनपुट बी, दोनों अलग अलग हम लोग इनपुट लिखते हैं। ये नहीं कि यहाँ पे ए बी लिखे तो यहाँ पे भी इनपुट ए बी लिख देंगे, नहीं, अलग अलग लिखते हैं प्रोग्रामिंग में। उसके बाद if if A less than B then, ये हम लोग कंडीशन लिख दिए, ये कंडीशन लिख दिए। इफ़ जब हम लोग चालू किए तो इफ़ का आपको यूज क्या बताया था, इसका सिंटेक्स आपको पढ़ाए थे Decision Control का क्या था, if condition, यही ना सिंटेक्स आपको पढ़ाए थे हम, आपको याद होगा। If condition, उसके बाद देन, यहाँ पे हम लोग लिखते थे ट्रू पाथ, बहुत बच्चों को नहीं बुझाता होगा इसलिए बता दे रहे हैं, ट्रू पाथ, और उसके बाद इल्स, उसके बाद फॉल्स पाथ, और उसके बाद एंड if. End if इसलिए लिखते हैं, इफ़ हम लोग चालू किए तो उसको ख़त्म करते थे, ठीक है। तो ये हमारा सिंटेक्स था, तो इसी का यहाँ पे यूज करेंगे। सबसे पहले ये तो हमारा बेसिक हो गया, हर में करते आ रहे हैं, क्लियर किए, फिर इनपुट लिए ए और बी, ठीक है, ये प्रिंट कराएं, मतलब ये प्रिंट अगर ये छोड़ भी दीजिएगा तो काम चल जाता है। ये किस लिए, यूजर के लिए ये चीज़ हम लोग देते हैं कि हाँ यूजर को बताना चाहे कि हम लोग क्या उसे लेना चाहते हैं, तो इसीलिए इंटर टू नंबर लिखते हैं कि यूजर को पता चले कि उसको क्या डालना है, दो नंबर उसको इनपुट डालना है, तो ए बी इनपुट लिए और उसके बाद यहाँ से देखो फिर सबको बताते हैं, यही सिंटेक्स का यूज करेंगे। इफ, इफ लिखा है ना, उसका कंडीशन लेना है, तो कंडीशन हमारा ये है ए लेस देन बी, ठीक है, ये कंडीशन लिख दिए, उसका देन, यही ना, देन उसका ट्रू पाथ, ट्रू इसमें क्या है, ये है ट्रू, तो प्रिंट हो जाएगा, प्रिंट इसको अलग रखो, प्रिंट हो जाएगा क्या हमारा ए, ए प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद इल्स, इल्स में क्या लिखते हैं हम लोग, इल्स लिखे फॉल्स पाथ, तो फॉल्स में क्या हो जाएगा, जब फॉल्स गलत हुआ अगर ये कंडीशन तो बी प्रिंट हो जाएगा, तो प्रिंट बी, उसके बाद स्टॉप हो जाएगा, नहीं सॉरी उसका एंड इफ, इफ को ख़त्म करेंगे तो लिखेंगे एंड, ये एंड इफ ख़त्म, इसमें हम लोग स्टॉप नहीं लिखते हैं प्रोग्रामिंग में, यही सिंटेक्स था, इसी के हेल्प से ये प्रोग्रामिंग की है। क्लियर, समझ में आ गया सबको ये दोनों क्वेश्चन। अब आपको और दो क्वेश्चन इसके अलावा बता देते हैं, उसके बाद ये Decision Control लगभग खत्म हो जाएगा। Decision Control खत्म होगा, ये नहीं कि QBASIC खत्म होगा, अभी लूप पढ़ना है, ठीक ना। और Decision Control में भी ये हम लोग दो वेरिएबल जैसे पढ़ रहे हैं, जैसे यहाँ पे एक से टू नंबर पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट जो वीडियो लाएंगे उसमें ये चीज़ थ्री वेरिएबल भी लिखा रहता है, जैसे तीन नंबर आपको लेना है और उसमें आपको कराना है। तो यहाँ पे दो वेरिएबल था तब था तब नहीं ये किए कि ट्रू होगा तो इधर जाएगा, फॉल्स होगा तो इधर जाएगा, लेकिन ये तीन वेरिएबल रहे तो हम लोग क्या करेंगे, तो वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। अभी अभी तत्काल एक और क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर लेते हैं ट्रेंगल वाला, इसको मिटाते हैं, चलो। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिएगा कि हम आपके लिए भी कुछ हेल्प कर पाएँ। अभी एक रुपया भी यूट्यूब से पेमेंट नहीं आ रहा है, डेढ़ साल से लगभग मेहनत कर रहे हैं, आप लोग देख रहे हो कितना वीडियो मैं डाल दिया हूँ, वाच आवर पूरा नहीं हो रहा है, बस कुछ चाहिए जो आप लोग पूरा करा सकते हैं, तीन चार सौ वाच आवर और चाहिए जो आप लोग शेयर करिएगा तो पूरा हो जाएगा। एक क्वेश्चन लेते हैं हम लोग, क्वेश्चन फोर, क्वेश्चन छोड़ दे, क्वेश्चन एक ले लेते हैं, कितना नंबर है।
क्वेश्चन ये हमसे करना चाह रहा है कि एक्सेप्ट थ्री एंगल, हमें तीन एंगल लेना है, उन एक ट्रायंगल का हमें तीन एंगल लेना है, ठीक है, तीन एंगल ले लिए। उसके बाद डिस्प्ले कराना है कि वो तीन एंगल जो लिए हैं तो उसके हिसाब से जो ट्रायंगल हमारा है वो वैलिड है कि नहीं वैलिड है, मतलब ट्रायंगल बनेगा कि नहीं बनेगा। जैसे तीन एंगल आपसे ले लिया, एक थर्टी ले लिए, एक फिफ्टीन ले लिए और एक सिक्सटीन ले लिए। तो अब इसके हिसाब से बताइए कि तीनों एंगल के हिसाब से क्या एक ट्रायंगल ही बन पाएगा। तो आपको पता है कि ट्रायंगल का कभी भी किसका यूज करेंगे, थोड़ा सा मैथ का आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन रहना चाहिए। ट्रायंगल कब बनता है, जब इस तीनों एंगल आपका वन एटी हो तब ना ट्रायंगल बनता है। तो इन तीनों का सम करिए, thirteen plus fifteen plus sixteen, जब सम करिएगा तो क्या बन जाएगा, ये दोनों का एट्टी और ये सिक्सटीन, वन एटी पहुंच रहा है तो नहीं पहुंच रहा है, मतलब ये वैलिड ट्रायंगल नहीं है, मतलब ये नॉट वैलिड ट्रायंगल है, तो लिख देंगे नॉट वैलिड. तो बस इसी प्रकार से आपको करना है, मतलब आपको यूजर से तीन एंगल लेना है और तीनों एंगल जैसे यूजर डालेगा तो आप तुरंत वहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा कि वैलिड ट्रायंगल है कि नहीं है। तो देखो इसको हम लोग कैसे करते हैं, समझ में आया। देखो सबसे पहले फ्लो चार्ट बनाते हैं इसका, फ्लो चार्ट। देखो स्टार्ट, उसके बाद इनपुट लेंगे यूजर से, इनपुट इनपुट तीन ट्रायंगल है तो तीन हम लोग क्या लेंगे, वेरिएबल ए बी और सी। इसके बाद डिसीजन बॉक्स बनाएंगे, थोड़ा सा बड़ा बना देते हैं इसमें। और इसमें कंडीशन आपको कौन सा लगाया था ट्रायंगल के लिए, जो अभी बताया कि तीनों अगर तीनों का सम करेंगे अगर वन एटी हो जाता है, A plus B plus C equal to one eighty, अगर वन एटी हो जाता है तो हमारा ट्रायंगल वैलिड है ना, तो नहीं है। तो अगर ये कंडीशन हम डालें कि A plus B plus C अगर वन एटी है तो हमारा क्या हो जाएगा, ट्रू में क्या आ जाएगा, वैलिड हो जाएगा ट्रायंगल। तो थोड़ा सा इसको तिरछा ऐसे, ये क्या लिख देगा हमारा, प्रिंट हो जाएगा ट्रायंगल, चाहे डायरेक्ट ऐसे लिख दो वैलिड ट्रायंगल, वैलिड ट्रायंगल। अगर यही चीज़ हमारा फॉल्स हो गया, ये A plus B plus C अगर वन एटी के इक्वल नहीं हुआ तो फॉल्स हो जाएगा। तो ये हमारा क्या लिख के आ जाएगा, ये इस हर बार नीचे ही हमको लिखना पड़ रहा है, क्या लिखा जाएगा, प्रिंट इन वैलिड triangle, invalid triangle लिख के आ जाएगा। चाहे नॉट, चाहे नॉट वैलिड भी लिख सकते हैं, जैसे इसके जगह क्वेश्चन में दिया था, इसके जगह नॉट वैलिड की जगह आप इनवैलिड भी लिख सकते हैं, ये तो आप समझ सकते हैं ना, इनवैलिड, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से भी आके और यहाँ से भी आके स्टॉप हो जाएगा। समझ में आया फ्लो चार्ट? किसी को कोई प्रॉब्लम है? इजी क्वेश्चन था। अब चलो इसका एल्गोरिथम देख लेते हैं। मिटा दिए आपको एल्गोरिथम बगल में, यहाँ पर चलो करा ही देते हैं, उसके बाद मिटाते हैं। स्टेप तो आपको याद होगा फ्लो चार्ट का कैसे किए थे, उसके हिसाब से आप लोग नोट किए होंगे कॉपी में, जरूर एक बार पीछे जाके नोट कर लीजिए, नहीं किए हैं तो। देखो एल्गोरिथम कैसे लिखेंगे, सबसे पहले स्टेप फर्स्ट यहाँ से करते हैं, step first start, step second में क्या किए थे, accept three angle of a triangle, तीन एंगल लिए थे हम लोग in A B C variable, तीन हम लोग ट्रायंगल का एंगल लिए थे, क्या क्या, ए बी सी वेरिएबल, ठीक है, ये लिए थे ना इनपुट, ये स्टेप। इसके बाद हम लोग यहाँ पे कंडीशन डिसीजन मतलब डिसीजन बॉक्स में हम लोग कंडीशन डाले थे, ठीक है। तो इसका देखो स्टेप थ्री में हम लोग कंडीशन वाला लिखेंगे, step three if A plus B plus C, जो फॉर्मूला रहता है सेम पूरा छाप देते हैं, if equal to one eighty, उसके बाद देन गो टू स्टेप लिख के छोड़ देंगे। इसके बाद स्टेप फोर, आपको बताया था लिखते समय क्या करना है, जैसे ये कंडीशन अब हमारा गलत होगा वो लिखेंगे कि सही वाला, तो फॉल्स पार्ट, तो जैसे ये कंडीशन हमारा फॉल्स होगा तो क्या होगा, ये प्रिंट होगा। सबसे पहले स्टेप फोर में ये वाला लिखेंगे, प्रिंट इनवैलिड ट्रायंगल, उसके बाद गो टू स्टेप यहाँ पर लिख दो, गो टू देन के बाद देन लिखिए, देन गो टू स्टेप लिख के छोड़ दो। स्टेप फाइव, अगर ये ट्रेंग अगर ये हमारा सही हो गया ये कंडीशन तो क्या हो जाएगा, प्रिंट हो जाएगा, प्रिंट वैलिड ट्रायंगल। उसके बाद क्या, इसमें कुछ तो गो टू स्टेप लिखना है डायरेक्ट, इसके बाद खुद आ जाएगा स्टेप सिक्स, स्टेप सिक्स में स्टॉप हो जाएगा।
अब ये जो हम लोग दो छोड़े हैं इसमें क्या लिख देंगे, देखो सबसे पहले स्टार्ट हुआ, उसके बाद हम इनपुट लिए, उसके बाद ये कंडीशन डाले, तो अगर ये कंडीशन सही होगा तो वैलिड ट्रायंगल हो जाएगा, मतलब स्टेप फाइव हो जाएगा, और उसके बाद खुद हमारा स्टॉप होकर रुक जाएगा। अगर ये गलत हुआ हमारा कंडीशन तो क्या लिख प्रिंट हो जाएगा, प्रिंट इनवैलिड ट्रायंगल। अगर इनवैलिड ट्रायंगल हो जाता है तो उसके बाद यहाँ पे स्टेप रुक जाएगा, तो ये गो टू स्टेप सिक्स, सिक्स पे जाकर रुक जाएगा डायरेक्ट, इसके बाद डायरेक्ट स्टेप सिक्स पे आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा एल्गोरिथम था। अब हम लोग इसका प्रोग्रामिंग देखते हैं, ये सब मिटा देते हैं Flowchart वगैरह किस प्रकार देखो प्रोग्रामिंग, QBASIC प्रोग्रामिंग, देखो सबसे पहले क्लियर, उसके बाद print enter three number three sorry enter three angle, angle ले रहा है, एंगल ऑफ ए ट्रायंगल। ये सब आपको समझ में आता होगा पहले से अगर पढ़े हैं तो थर्ड नंबर वीडियो जरूर देख लीजिएगा। इससे पहले आपको बता दें कि फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड तीन वीडियो अपलोड है। ये तीनों वीडियो लाइन से अगर देखे होंगे तो ये पक्का आसानी से आप समझ पाते होंगे, नहीं देखे हैं तो नहीं समझ पाइएगा। तो ज़रूर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो जाके देख लो। क्लियर किए, उसके बाद प्रिंट हम लोग ले लिए, ये मतलब शो कर दिए डिस्प्ले पे कि enter three angles of a triangle, मतलब यूजर को हम लोग बोल रहे हैं कि तीन एंगल तुम इनपुट करो। तो उसके बाद हम लोग उसको इनपुट कराने क्या ले करेंगे, इनपुट ए, इनपुट बी और इनपुट सी। यूजर से तीन इनपुट हम लोग ले लिए ए बी सी के फॉर्म में। उसके बाद कंडीशन लगाएंगे, if A plus B plus C equal to one eighty then print. अब देखो जैसे आपको पिछले में बताते हैं ये कैसे सिंटेक्स यूज हो रहा है, इतना तो सब में सेम है, ये चीज़ पीछे हर बार बताते आ रहे हैं। उसके बाद इसमें हम लोग क्या करते थे, इफ कंडीशन लिखे देन ट्रू पाथ, ठीक है, तो ट्रू पाथ में क्या हो जाएगा, प्रिंट वैलिड ट्रायंगल। उसके बाद else false path, print invalid triangle. उसके बाद हमारा एंड इफ, इफ क्लोज कर दिए, खत्म हो गया प्रोग्रामिंग। क्लियर हुआ। एक और क्वेश्चन बचता है, क्या सॉल्व करा दें? जो लोग नहीं देखना चाहते हैं यहाँ से काट सकते हैं अगर जिनको बोरिंग लगता है, लेकिन एक क्वेश्चन है मैं सोच रहा हूँ सॉल्व करा देते हैं, क्यों छोड़े इसको, क्या करा देते हैं। ये भी एक स्टूडेंट टाइप का आपको बनाने के बाद कितना बार एग्जाम में ऐसे आ जाता है। देखो क्वेश्चन एक और, एक और देख लो लास्ट, इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बस Decision Control का एक क्वेश्चन देख के लूप पढ़ेंगे।
देखो एक्सेप्ट क्वेश्चन ये क्या बोल रहा है हमारा कि accept total marks of a student, एक स्टूडेंट का हम लोग टोटल नंबर लेंगे और if marks is greater than equal to 300, अगर उसका नंबर ग्रेटर देन मतलब 300 से अधिक होता है, चाहे 300 के इक्वल रहता है, तो हम लोग डिस्प्ले कर देंगे कि वो पास है। अगर ऐसा नहीं रहता है तो हम लोग हम लोग डिस्प्ले कर देंगे कि फेल है। तो इसका कैसे बनाएंगे, आप लोग पहले एक बार वीडियो पॉज करके अपने से बनाइए तो इसका फ्लो चार्ट, उसके बाद देखिए। देखो फ्लो चार्ट हम लोग देखते हैं, इतना तो सेम रहेगा। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे स्टार्ट, उसके बाद इनपुट लेंगे एक इनपुट एम, ठीक है, मार्क्स के लिए इनपुट एम ले लिए। इसके बाद Decision Control, डिसीजन बॉक्स ऐसे इतना बड़ा बना दिए। इसमें कंडीशन हम लोग क्या डालेंगे, जो हम लोग ये दिया हुआ था कि एम अगर ग्रेटर देन होगा मतलब बड़ा होगा और इक्वल टू होगा किससे, 300 से, तो हम लोग क्या प्रिंट करा देंगे। तो अगर ये कंडीशन सही होगा तो ट्रू प्रिंट होगा, तो ट्रू होगा तो क्या होगा उसमें, ट्रू में क्या होगा, प्रिंट पास, पास हो लड़का। अगर ये फॉल्स हो गया तो क्या प्रिंट होगा, प्रिंट फेल। हमको लगता है कि बताना अब नहीं पड़ेगा, आप लोग कर लीजिएगा इसका हर चीज़, लेकिन आप लोग पॉज करके करिए, हम बाकी बच्चों के लिए देख लेते हैं। अगर आप लोग बना लेते हैं तो एक बार मिला लीजिएगा, वीडियो भगा के मिला लीजिए। क्लियर है, बहुत ईजी हो गई। फ्लो चार्ट देख के आप लोग समझ गए होंगे इसका, ऐसे ही एल्गोरिथम तो इसका सेम टू सेम बन जाता है। देखो एल्गोरिथम लिख देता है यहीं पे, algorithm step first start, step second. हम लोग इनपुट लेंगे तो accept total marks of a student, मतलब एक बच्चा का हम लोग टोटल नंबर ले लिए स्टूडेंट इन एम वेरिएबल, इसको हाईलाइट करना है, एम वेरिएबल, वेरिएबल कौन सा डाल रहे हो ये देखो, वेरिएबल में ले लिए। इसके बाद स्टेप थ्री में हम लोग क्या कंडीशन लिखे हैं, तो कंडीशन इफ एम अगर बड़ा होगा ग्रेटर देन इक्वल टू 300 Then go to step लिख के छोड़ देंगे। आप लोग समझ रहे हो कि क्यों हम छोड़ रहे हैं, बाद में इसको हम लोग फिल कर लेंगे। लिखते समय आपको बताया था कि स्टेप थ्री के बाद स्टेप फोर में हम लोग क्या करते हैं, फॉल्स पाथ को सबसे पहले लिखते हैं। तो फॉल्स पाथ कौन है, ये है, तो क्या हो जाएगा, प्रिंट फेल। उसके बाद स्टेप फाइव में लिखते हैं ट्रू पाथ को, फॉल्स पाथ खत्म हो गया तब ट्रू पाथ में यहाँ पे एक लाइन और लिखना पड़ेगा, देन गो टू, इसमें भी लिखेंगे गो टू स्टेप लिख के छोड़ देंगे। इस स्टेप को यहाँ से हटा के यहीं पे लिख देते हैं step, go to step pass. और पास लिखने के बाद फिर हमें गो टू स्टेप लिखने का जरूरत नहीं है, क्योंकि जैसे पास लिख देगा मतलब स्टेप सिक्स में क्या हो जाएगा, प्रोग्रामिंग हमारा खत्म हो जाएगा, तो स्टॉप हो जाएगा। स्टेप फर्स्ट लिखें, स्टेप सेकेंड लिखें, स्टेप थर्ड कंडीशन लिखें। कंडीशन लिखने के बाद अगर ये सही हुआ कंडीशन तो कहाँ चल जाएगा हमारा, ट्रू पाथ की तरफ से। ट्रू पाथ कहाँ है हमारा, पास यहाँ पे फाइव में, तो स्टेप फाइव लिख देंगे। उसके बाद फाइव के बाद स्टॉप हो जाएगा। अगर ये गलत हुआ तो स्टेप प्रिंट हो जाएगा फेल, और उसके बाद चल जाएगा स्टेप सिक्स में, जो सेम पहले करते आते थे। तो कोई प्रॉब्लम है इसमें बताइए comment करके। तो इस वीडियो का हम यहीं पे एंड करते हैं, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो गया। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग तीन वेरिएबल को लेकर चलेंगे। जैसे मैं आपको बता देते हैं कि एग्जाम्पल में कि तीन वेरिएबल कहने का मतलब है, जैसे यहाँ पे हम लोग ये इसी क्वेश्चन को जैसे ले लो, इसी प्रकार का क्वेश्चन रहेगा, जैसे इसमें कंडीशन दिया रहेगा कि जैसे यहाँ पे सीधे हम लोग फेल पास लिख रहे हैं ना, लेकिन उसमें दिया रहेगा कि अगर तीन सौ नंबर है, जैसे हम लोग कोई नंबर एक बच्चा के लिए एम, तो अगर एम मतलब मार्क्स जो है वो तीन सौ से अगर बड़ा हो चाहे इक्वल हो, ठीक है, अगर वो तीन सौ से रुको बड़ा हो चाहे इक्वल हो तो हम लोग क्या दिखा देंगे, हम लोग उसको फर्स्ट डिवीजन दिखा देंगे, फर्स्ट डिवीजन। अगर अढ़ाई सौ से अढ़ाई सौ से बड़ा हो चाहे इक्वल हो तो उसको हम लोग क्या दिखा देंगे, सेकेंड डिवीजन। अगर दो सौ हो तो हम लोग उसको दिखा देंगे चाहे इक्वल हो, अगर दो सौ से अधिक हो तो हम लोग क्या दिखा देंगे उसको, थर्ड। तो यहाँ पे देखो दो एक दो तीन चार कंडीशन यूज हो रहा है ना, तो इस प्रकार का क्वेश्चन अभी आपको हम नहीं बताए हैं, क्योंकि पहले इजी इजी करेंगे तब ना आपको धीरे धीरे बेस आपका मजबूत करते चलेंगे। तो ये क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तो जरूर इस वीडियो को देखना मिस मत करना, ठीक है, इस वीडियो के बाद आएगा। तो यहीं पे इस वीडियो को हम लोग एंड कर, वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करना, comment जरूर करना कि आपको पसंद आया कि नहीं आया, कोई प्रॉब्लम है तो ज़रूर comment करना। हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अपने फ्रेंड्स सब में शेयर करना है, बहुत सारा मेरा BCA से रिलेटेड बहुत सारा वीडियो है, सभी वीडियो को आप लोग शेयर कर सकते हो अगर मेरे को सपोर्ट करना चाहते हो तो। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।
जैसा कि मैं लास्ट में बात बोला था कि एक आपको स्पेशल चीज़ बताना है, तो बहुत जल्द QBASIC का प्रैक्टिकल का भी वीडियो आने वाला है कि किस प्रकार से QBASIC का जो प्रोग्रामिंग है रन करता है हमारा लैपटॉप में, ये आपको बताएंगे। तो बस यही बताना था।